How to fix Windows 11 Hanging और Crasing Apps Problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। दोस्तों इस वीडियो पे मैं आपको बताऊंगा Hanging और Crasing Apps Problem कैसे सॉल्व किया जाते हैं Windows 11 के अंदर पे। दोस्तों इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और अपना सॉल्यूशन कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों जब आ, आ, आपका यहाँ पर जो एप्लीकेशन है क्रैश करेगा, हैंग करेगा, तो प्रॉब्लम किसको होगा? आपको। ठीक है, प्रॉब्लम होगा आपको, क्योंकि यहाँ पर जब हैंग होते हैं तो आप दोस्तों मान लीजिए कोई भी यहाँ पे रिफ्रेश वगैरह करना चाह रहा है तो वो भी नहीं कर पाओगे। मान लीजिए आपको गूगल क्रोम ओपन करना है तो वो भी आप नहीं कर पाओगे क्योंकि हैंग हो रहा है। मान लीजिए दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करते हैं गूगल क्रोम पे, लेकिन ये ओपन होगा एक मिनट के बाद में, ठीक है, क्योंकि क्रैश कर रहा है आपका एप्लीकेशन, क्रैश कर रहा है आपका जो भी ऐप्स है और हैंग कर रहा है। ठीक है, सो कैसे सॉल्व किया जा सकते हैं आइए देखते हैं इस वीडियो के अंदर पे। वीडियो शुरू करते हैं जल्दी से। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कीजिए। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले तो आपको एक ट्रबल शूट करना पड़ेगा। उसके लिए आपको विंडो बटन यानी कि स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है, सेटिंग पर जाना है। सेटिंग पर जाने के बाद आपको सिस्टम पर रहना है। सिस्टम पर रह के आपको ट्रबल शूट का ऑप्शन मिलेगा, अदर ट्रबल शूटर्स। उसके बाद में ये ऑप्शंस आ जाएगा आपको, और यहाँ पे आपको क्या करना है, नीचे आ जाना है। ठीक है, नीचे नीचे आपको मिलेगा विंडो स्टोर ऐप्स। सो यहाँ पे आपको रन पे क्लिक कर देना है। रन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा आपको वेट करना है और प्रॉब्लम जो कि डिटेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सो यहाँ पर जो भी प्रॉब्लम है वो डिटेक्ट कर लेगा एंड then solve कर दिया जाएगा आपका प्रॉब्लम को। तो आप यहाँ पे दोस्तों इस ट्रबल शूट को कर लीजिएगा। ट्रबल शूट करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, आपको जाना है स्टार्ट बटन पे, टाइप कर देना है सिस्टम कॉन्फ़िगरेशंस। ठीक है, सिस्टम कॉन्फ़िगरेशंस, तो उसमें आप जाइएगा और यहाँ पे दोस्तों आपको करना क्या है, ठीक है, तो आपको सबसे पहले तो ये ओपन कर लेना होगा। उसके बाद में दोस्तों आपको सेलेक्ट करना है नॉर्मल स्टार्ट अप। ठीक है, नॉर्मल स्टार्ट अप आपको सेलेक्ट करना है और उसके बाद ओके कर देना है। ओके करने के बाद अप्लाई कर देना है। ठीक है, सो उतना कर लीजिएगा। उतना करने के बाद में आपको नेक्स्ट सॉल्यूशन की तरफ जाना है। तो नेक्स्ट सॉल्यूशन पे दोस्तों आपको करना क्या है, तो अभी दोस्तों आपको जाना है तो यहाँ पर दोस्तों आ, ये विंडो क्लोज हो गया था। सो, यहाँ पर आपको नॉर्मल स्टार्टअप करने के बाद में सर्विसेज पर जाना है, ठीक है, सर्विसेज पर जाना है और उसके बाद दोस्तों आपको कर देना है हाइड ऑल माइक्रोसॉफ्ट सर्विसेज। उसके बाद ओके कर दीजिए एंड then disable all कर दीजिए, ठीक है। सो ये करने के बाद दोस्तों आप अपने पीसी को रिस्टार्ट कीजिए और फिर चेक करके देखिए, सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम, ठीक है। सो इस तरीके से दोस्तों आप कुछ यहाँ पे प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। बाई एनी चांस अगर प्रॉब्लम सॉल्व ना हो तो उस ऐप का डेटा को एक बार क्लियर कर दे, या तो फिर उस ऐप को जो है अनइंस्टॉल करके रीइंस्टॉल कर ले जो ऐप क्रैश कर रहा है, या फिर जो करप्टेड फाइल्स आपने डाउनलोड कर रखा है पीसी के अंदर पे उसको डिलीट करें, ठीक है। एंड साथ ही साथ में दोस्तों आप सेटिंग पर जाके अपना सॉफ्टवेयर को अपडेट करते हुए यूज़ कीजिएगा। Software update is very important, ठीक है, सॉफ्टवेयर को अपडेट करना चाहिए। तो विंडोज़ को अपडेट करके यूज़ करें और कुछ इस तरीके से दोस्तों सॉल्व होगा आपका प्रॉब्लम। अगर दोस्तों आपको ऐसा कोई भी प्रॉब्लम आ जाता है आपके Windows 11 के अंदर पे, तो आप सिंपली मेरा दिया हुआ सॉल्यूशन को फॉलो कीजिए और सॉल्व कीजिए अपना प्रॉब्लम, ठीक है। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.